TOYOTA INNOVAHycross ये गाड़ी कुछ दिनों पहले अपने इंडियन मार्केट में लॉन्च हुई थी, लेकिन लॉन्च होने से कुछ दिनों के बाद मारुति ने भी अपनी INVICTO मार्केट में लॉन्च की, जो कि पूरी तरह से इनोवा हाईक्रॉस की रीबैज गाड़ी हम इस गाड़ी को कह सकते हैं।
When a legend decides to reinvent itself, it listens, innovates.
इन गाड़ियों में हमें सेम प्लेटफॉर्म मिलता है, लेकिन थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस करके ये गाड़ी मार्केट में लॉन्च की गई। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि आखिर ये कंपनियां ऐसा क्यों करती है। बलेनो को ग्लांजा के नाम से बेचते हैं, तो कभी विटारा ब्रेजा को अर्बन क्रूजर के नाम से, और काफ़ी ऐसी मार्केट में गाड़ियाँ अवेलेबल है जो रीबैच करके पेयर मार्केट में बेची जाती है। और कंपनियां ऐसे कोलेबोरेशन में वर्क क्यों करती है, तो इस वीडियो में जानेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो make sure to subscribe this channel prathameshadmane. Toyota Maruti collaboration से सिर्फ आप ही नाराज नहीं हो, बल्कि काफ़ी सारे लोग इस बात से नाराज हैं, क्योंकि टोयोटा अपने दमदार बिल्ड क्वालिटी और रिलायबल इंजन के लिए जानी जाती है। लेकिन मारुति में हमें रिलायबल इंजन तो मिलता है, लेकिन हमें बिल्ड क्वालिटी बहुत ही घटिया लेवल की मिलती है। भले ही लोग इस बात से नाराज हो कि बलेनो की कॉपी है, ग्लांजा है, विटारा ब्रेजा ये है वो है, लेकिन ये जो दो गाड़ियां हैं ना मारुति की, टोयोटा बलेनो को ग्लांजा के नाम से बेचता है और विटारा ब्रेजा को अर्बन क्रूजर के नाम से बेचता है। तो ये दो गाड़ियां टोयोटा को 42% सेल्स ला के देती है। और जो लोग टोयोटा फैन है और जिनको इनोवा फॉर्च्यूनर जैसे गाड़ियां रखने का शौक है लेकिन अफोर्ड नहीं कर सकते, तो वो टोयोटा की रिलायबिलिटी, इंजन तो मारुति का है, और बेटर सर्विस एक्सपीरियंस को देखते हुए टोयोटा को चूज करते हैं। ये सिर्फ टोयोटा और मारुति की बात नहीं, बल्कि हुंडई क्रेटा और किया सेल्टोस, वीडब्ल्यू की वर्टस, स्कोडा स्लाविया, ये भी सेम गाड़ियां है। निसान की निसान की मैग्नेट और रेनो की काइगर, ये भी पेयर की गाड़ी। आखिर टोयोटा अपनी छोटी गाड़ियां क्यों नहीं बेचती INDIA में? मतलब भाई देखो, इतना बड़ा मार्केट है तो INDIA में टोयोटा अपनी छोटी गाड़ियां क्यों नहीं बेचती और मारुति की गाड़ियां रीबैच करके क्यों बेचता है? तो डिटेल में इस वीडियो में जानते हैं। 1997 ये वो साल है जब टोयोटा और किर्लोस्कर ये कोलेब्रेशन में INDIA में आए थे, और आने के बाद इन्होंने साल 2000 में अपनी पहली एमपीवी लॉन्च कर दी क्वालिस के नाम से। इस गाड़ी में हमें हाई टॉर्क, टोयोटा का रिलायबल इंजन और बढ़िया राइड क्वालिटी मिलती थी, जिससे क्वालिस INDIA में पॉपुलर होने लगी। और आफ्टर सेल सर्विस में भी काफ़ी अच्छा टोयोटा कर रहे थे, क्योंकि उस टाइम पे सेल सर्विस का नामो निशान नहीं था, जहाँ पे लोगों को पता ही नहीं था सर्विस करनी भी होती है गाड़ी की। तो उस टाइम पे टोयोटा इतनी अच्छी सर्विस कस्टमर को प्रोवाइड करती थी। तो क्वालिस के सक्सेसफुल होते ही इंडियन मार्केट में टोयोटा ने अपनी इनोवा लॉन्च कर दी और हर मामले में इनोवा कैपेबल थी। आज सिर्फ इनोवा का नाम चलता है, और यही रीजन है कि मारुति ने अपनी INVICTO का कुछ डिफरेंट नाम नहीं रखा, बल्कि INVICTO का इनोवा का इन और वीओ विक्टो वो ऐसा करके रख दिया। तो मार्केट में लॉन्च कर दी ताकि लोगों का विश्वास इस गाड़ी पर जल्दी बैठ सके। और इनोवा ही नहीं बल्कि टोयोटा हर गाड़ी में अच्छा परफॉर्म करती थी उस टाइम पे। लेकिन कोई सस्ती गाड़ियां ना होने के कारण जो लोग टोयोटा को पसंद करते थे लेकिन बजट ना होने के कारण वो अफोर्ड नहीं कर सकते थे, तो उनको किसी और ब्रांड की तरफ जाना पड़ता था। इसलिए टोयोटा ने 2010 में इटियोस और लीवा लॉन्च कर दी भारत में। शुरुआत में इस गाड़ियों ने काफ़ी अच्छी सेलिंग हुई, किसी को इसका डिज़ाइन पसंद नहीं आया, लेकिन ऐसा भी होता है ना कि काफ़ी सारे लोगों को तो गाड़ी पसंद आती है, रिलायबिलिटी अच्छी है, टोयोटा का ब्रांड नेम है, लेकिन डिज़ाइन पसंद ना होने के कारण ये गाड़ियाँ ये गाड़ियाँ स्टार्टिंग में तो काफ़ी अच्छी सेल हुई, लेकिन उसके बाद इस गाड़ी के सेल्स गिरने लगे। और ये गाड़ियाँ रिलायबिलिटी के कारण और अच्छा माइलेज देने के कारण टैक्सी ड्राइवर ने इस बात का फ़ायदा उठाया और ये गाड़ी जल्दी टैक्सी में आने लगी विथ अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ। ठीक है, आज घटिया बिल्ड क्वालिटी नहीं, इटियोस में काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी मिलती थी, लेकिन अभी लेकिन जो जिस कस्टमर ने इटियोस चलाई हो और जो आज बलेनो चला रहा है टोयोटा की, तो उनके साथ काफ़ी <laughs> नाइंसाफ़ी हुई है गाइस। तो अच्छी फ्यूल इफिशियंसी देने के कारण इस बात का फ़ायदा ट्रैक्टर ड्राइवर टैक्सी ड्राइवर्स ने उठाया, तो टैक्सी में ये गाड़ी यूज़ होने लगी। और जिस तरह से INDIA में एर्टिगा टैक्सी में यूज़ होने के कारण काफ़ी लोग इस गाड़ी को प्राइवेट व्हीकल नहीं पसंद करते थे, वैसे ही इटियोस और लीवा के साथ हुआ और इटियोस और लीवा के सेल्स कम होने लगे। इसी वजह से टोयोटा ने अपनी छोटी गाड़ियाँ INDIA में डिसकंटिन्यू कर दी और बड़े सेगमेंट्स पे सिर्फ ध्यान दिया, जैसे इनोवा और फॉर्चूनर हो गई। INDIA में हाई अमाउंट ऑफ टैक्स होने के कारण टोयोटा कोई भी कार्स INDIA में लॉन्च नहीं कर रही थी। INDIA में अगर आप डीजल इंजन वाली more than 1500 CC engine capacity वाली कार परचेस करते हो और आपको ज़्यादा से ज़्यादा मतलब 170 से ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस चाहिए, तो आपको इंडियन गवर्नमेंट को 50% टैक्स देना होता है। और वो ऊपर का तो अलग, जैसे इंश्योरेंस हो गया इस वो अलग। इस कैटेगरी में फॉर्च्यूनर आती है और 50% टैक्स लगने के बाद भी ये गाड़ी लगभग हमें उसके उसके ऊपर भी INDIA में गाड़ी एक्चुअल कीमत आधे से भी ज़्यादा हो जाती है। मतलब भाई देखो, अगर 70 लाख की गाड़ी हो तो आधा टैक्स मतलब 34 लाख, उसके बाद वो इंश्योरेंस है वो वो 6 लाख रुपये, मतलब 17 लाख की गाड़ी यहाँ पे हमें 40 लाख में मिलती है भाई। अगर भाई INDIA में अगर थोड़ा भी टैक्स कम हुआ ना, मतलब थोड़ा भी टैक्स कम हुआ ना, तो घरों हमें हर घर में फॉर्च्यूनर दिखाई देगी, क्योंकि इतना ज़्यादा अभी के टाइम पे फॉर्च्यूनर का क्रेज़ है और रिलायबिलिटी भी अच्छी खासी मिल जाती है गाइस। तो प्लीज़ इंडियन गवर्नमेंट यार थोड़ा तो टैक्स कम करो यार। और जिस कार का एक्चुअल प्राइस लगभग इतना होता है तो वो हमें विद ऑल ऑल टैक्सेस मिला के इतनी मिलती है। तो ऑल ओवर वर्ल्ड टोयोटा की हाइब्रिड टेक्नोलॉजी सबसे ज़्यादा यूज़ होती है, मतलब 34 मॉडल्स टोयोटा के अवेलेबल है all over the world hybrid के। और इन्होंने अपनी InnovaHycross हाइब्रिड टेक्नोलॉजी, जिसमें INDIA में कुछ इतना टैक्स लगने गाड़ी प्राइस होती है। तो भाई यही कुछ कहानी थी हमारे TOYOTA InnovaHycross और SUZUKI के INVICTO की। और अगर हम बात करें मैन्युफैक्चरिंग की, तो अगर कोई सिंगल कंपनी ये काम करती थी तो उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट पे करनी पड़ती थी कार मैन्युफैक्चरिंग को, पूरे टेस्टिंग से लेके पूरे। लेकिन अगर ये कंपनियाँ, अगर ये दो कंपनियाँ मिला के ये काम करती है तो इनका जो अमाउंट होता है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो यही एक कारण है कि कंपनियाँ जो है वो रिबैच करके गाड़ियाँ बेचती है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, वीडियो थोड़ा जबल लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।